नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि केंद्रीय कर्मचारियों का बीस हजार रुपये तक बढ़ जाएगा वेतन, डीए के नियमों में हुआ बहुत बड़ा बदलाव। तो दोस्तों हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुंच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्र एवं राज्य सरकार को मिलने वाले वेतन आयोग से जुड़े कुछ नियमों में बदलाव हो गया है, जिसमें महंगाई भत्ते की गणना यानी डीए का कैलकुलेशन भी शामिल है। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने महंगाई भत्ते की गणना का आधार वर्ष बदल दिया है। दोस्तों, आपको बता दें कि केंद्र और राज्य सरकार के अधीन काम करने वाले सभी कर्मचारियों के कई तरह के भत्ते मिलते हैं। सरकारें इस बात का ख्याल करती है कि उनके कर्मचारियों पर महंगाई का बोझ न पड़े, इसलिए देश में महंगाई दर के आधार पर कर्मचारियों का महंगाई भत्ता में बदलाव किया जाता है। केंद्र सरकार ने जुलाई 2021 में 11% की बम्पर वृद्धि के बाद हाल में ही एक बार फिर अपने कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में इजाफा किया, जिससे उनकी सैलरी में अच्छा खासा इजाफा हुआ। केंद्र सरकार एक बार फिर अपने कर्मचारियों का महंगाई भत्ता बढ़ाने की सोच रही है। दिसंबर 2021 में महंगाई दर के जो आंकड़े आए हैं उनके आधार पर सरकारी कर्मचारियों के डीए में 3% का इजाफा तय माना जा रहा है। 3% डीए बढ़ने से कर्मचारियों की सैलरी में बीस हजार रुपये तक बढ़ जाएगी सैलरी। लेकिन महंगाई भत्ते में वृद्धि करने से पहले मोदी सरकार के श्रम मंत्रालय ने महंगाई भत्ते की गणना से संबंधित एक नियम में बदलाव कर दिया है। दोस्तों, आपको बता दें कि आखिर सरकार ने कौन सा बड़ा बदलाव किया है उसके बारे में हम आपको बताएंगे और इसका आपके ऊपर क्या असर पड़ने वाला है। तो आइए हम आपको कैलकुलेशन से संबंधित नियमों के बारे में बताते हैं और यह भी समझाते हैं कि महंगाई भत्ते की गणना या कैलकुलेशन कैसी होती है। दोस्तों, आपको बता दें कि श्रम मंत्रालय ने 7thpaycommission का आधार वर्ष उन्नीस से पैंसठ को बदलकर 2016 कर दिया है। श्रम मंत्रालय ने कहा है कि आधार वर्ष 2016 बराबर 100 के साथ डब्ल्यू आर आई की नई सीरीज उन्नीस से 1965 के आधार वर्ष की पुरानी सीरीज की तरह लेगी। इसकी वजह से महंगाई भत्ते की गणना का तरीका बदल जाएगा। हालांकि कर्मचारियों को इससे ज्यादा फायदा होने वाला है। महंगाई भत्ते में सरकार छह महीने में एक बार बदलाव करती है, यानी सरकारी कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में दो बार इजाफा होता है। इसके साथ ही कर्मचारियों की सैलरी भी बढ़ जाती है।
जुलाई 2021 में सरकार ने 11 प्रतिशत महँगाई भत्ता बढ़ाया था, जिसके बाद अक्टूबर 2021 में फिर से डीए बढ़ना इकतीस प्रतिशत कर दिया गया है। डीए की गणना आपके मूल वेतन यानी बेसिक सैलरी से गुना करके निकाली जाती है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।